अज का हमारा टॉपिक है standard normal distribution हम लोग देखेंगे कि normal distribution को हम लोग standard normal distribution कब कहते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि normal distribution हम किसे कहते है normal distribution हम लोग कहते हैं जब हम किसी भी random variable x की क्या करें fx को योज रईनि probability density function को हम लोग plot करें उसकी X values के corresponding तो हमारे पास एक proper bell shape बने जिस तरीके से आप इस picture में देख सकते हैं जो किया है हमारे पास? हमारे पास symmetrical form में है symmetrical से हमारा क्या मतलब है? कि इसकी जो right tail है और हमारे पास जो left tail है means से दोनों side ओंपर वो क्या है? वो बराबर है और इसका जो area under the normal curve है यानि हम यहां से लेकर और यहां से लेकर जो area यह इसके अंदर इस curve में cover कर रहा है हमारे पास वो क्या है? वो हमारे पास one के बराबर है यानि कि 0.5 mean के इस side पर और 0.5 ही इस side पर और हमारे पास जब उसकी probability हम लोग कहते हैं वो क्या है? हमारे पास probability density function इस form की है यानि normal distribution में हमारे पास bell shape, symmetrical और area और यह वाला PDF हो तो हम कहते हैं कि यह normal distribution है तो normal distribution standard कब होती है? standardized का हमारे पास अबसे पहले देखते हैं मतलब है अगर हम लोग हमारे random variable को यानि जो हमारे normal distribution को follow कर रहा है उसके mean से subtract करें और उसके standard deviation पर जिसे हम सिगमा से represent करते हैं divide कर दें तो हम कहेंगे कि हमारा जो यह random variable है वो standardized हो गया है और standardized जो हमारे पास है variable इसका mean क्या होता है हमारे पास इसका mean जो है वो हमेशा हमारे पास 0 होता है और इसका standard deviation जो है इस variable का वो हमाई पास क्या है वो हमाई पास one के बराबर होता है यानि इसको हम लोग यहाँ पर आप देखें अगर हम इसको plot करें तो यह हमाई पास mean zero हो गया तो यह zero line के मताबिक एक straight line होगी यानि कि इसका क्या है इसका standard deviation जो है mean से इधर भी one है और इधर भी minus one के इसमें values जो है इस तरीके से हमाई पास होती है तो जब हम अगर इस जो हमाई पास यह PDF है probability density function है normal का इसके अंदर हमाई पास अगर हम इसमें z की form में values को put करें तो इस तरीके से होगा हमारे पास आजएगा one by two by क्यूंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमाई पास दिया हुए sigma अब हमारे पास हमने standardized कर दिया तो हमाई पास क्या है हमाई पास standard deviation one है तो यहाँ पर हमाई पास one आ गया two by e की power minus z square क्योंकि हमाई पास यह चीज दीवी है यह हमारे पास किसके बराबर बनती है इसको हम लोग इस तरीके से भी लिखते है x minus mu whole square और यहाँ पर half तो हमाई पास z square आ गया और इसको हम लोग किस से represent करते हैं 5 z से represent करते हैं तो जब हमाई पास standard normal distribution है उसका हमाई पास probability density function है वो हमाई पास इस form का आ जाएगा तो हम कहेंगे कि हमारा जो random variable x है वो हमाई पास क्या करता है हमाई पास अगर उसका mean जो है वो 0 हो और जो standard deviation 1 हो तो हम कहेंगे कि वो standard normal distribution को follow करता है हमारे पास